नमस्कार दोस्तों इस समय आप देख रहे हैं कि कितना जादा हमारी country में और बाकी की सभी country में जो वाइरस चल रहा है Corona virus दोस्त की सुरक्षा के लिए हम सभी तरह के कदम उठा रहे हैं जैसे कि हैंड सानिटाइज कर रहे हैं मास्क का उप्योग कर रहे हैं गलप्स का इस्तम तो घर पर यह सारी चीजे बनाना बहुत आसान है यह जो बैग है यह आप देख रहे होंगे यह मारकेट से जब भी पुराने बैग पड़े हुए हैं सब्जी की दुकान पर मिलते हैं नॉर्मल किसी भी ग्रोसरी स्टोर पर इस तरह के बैग हमारे घर में खूब सारे होंगे आप देखेंगे तो या फिर इसके साथ जो बड़े वाले भी बैग आते हैं इसी टाइप के कपड़े वाले उससे भी आप ये बना सकते हैं तो आज हम इसी से मास्क बनाएंगे क्योंकि जरूर नहीं कि अगर बाहर मास्क नहीं मिल रहा है मैटकल स्टोर पर आप मास्क न जरूर करें और सबके लिए बनाएं और यह पांच वर्डबे बनके रेडियो हो जाएगा इसमें एक पैसे का खर्चा नहीं आएगा घर पे इस तरह के बैग पड़े होंगे इसमें आप दो मास्क तक बना सकते हैं एक छोटे से भैग में इसे बड़े भैग भी आते हैं तो प्लीज मेरी रिक्वेस्ट आप सभी से मास्क वगेर के इस्तमाल जरूर करें, हैंड सानिटाइजर को दिन में आप 10 से 12 बार हाथ सानिटाइज करें, तो सानिटाइजर का वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है कि उसे भी घर पे कैसे बना सकते हैं, बहुत कम पैसे मे 10-20 रुपए में ही आप बना सकते हैं, तो आइए बनाना शुरू करता हैं, इस तरह का एक बैग ले लिजिएगा, अगर गंदा हो बैग तो उसे धो लीजिएगा, और सुखा लीजिएगा, इंची टेप लेंगे अब हम, इंची टेप ना भी हो, तो भी आप आप आइडि पहले हम अच्छा सा कपड़ा निकाल लेते हैं, जिससे हम बनाएंगे बैग को, तो पहले इसको काट लेते हैं, बस सीधा सीधा ही काटना है, ऐसे ही इस साइड से भी काट लेंगे, बिल्कुल किनारे की एजिज निकालनी है, जहां से ये स्टीच है, ये देखे, इस तरह क हमारे पास कपड़ा मिल गया है, हमें इसे डबल लेयरिंग नहीं करनी है, आप चाहे तो डबल लेयरिंग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको सिंगल लेयर पर ही बनाऊंगी, तो अब हम क्या करेंगे, इसे काट लेते हैं, जितना अब हमें चाहिए, साड़े साथ इंच बढ़ा लेते हैं, यानि कि चार इंच कर लेंगे, और इसे भी यहां से काट लेते हैं, देखे, यह हमारे पास एक कपड़ा में मिल गया है, अब आप चाहे, तो इसे एकदम सिंपल बना सकते हैं, ऐसे ही साइड से स्टिचिंग करके, अगर आपको थोड़ा सा मार्कर स्ट इसे जो यह डबल लेरिंग में हमने कपड़ा निकाला था, आप इसको इधर से थोड़ा थोड़ा छोड़ते हुए, यह आधा इंची चोड़ी एक प्लेट डालेंगे, इस तरह से, इसके बाद में इसको स्टिच करेंगे, एक दूसरी प्लेट डालेंगे, तो मसीन नहीं ह यह काम सुई से भी हो जाएगा, बढ़ी आसानी से, आप इसमें थोड़ी सी किसी की मदद ले सकते हैं, इसे पकड़ने में यह देखिए, इस तरह से यह प्लेट जो बन रही है, तो आईए सबसे पहले हम इन प्लेट को ही बना लेते हैं, तो मैं आपको प्लेट वाला ही ब इस तरह से एक साइड से हमने स्टिच कर लिया, अब दूसरी साइड से इसी तरह की प्लेट बना लेंगे, यह देखिए, जहां से यह एक प्लेट खतम, वही से दूसरी प्लेट शुरू, तीन प्लेट ही डालनी है, जयादा नहीं डालनी है, इसलिए, और बस इसको भी हम साथ में स्टिच कर लेंगे, ये दूसरी प्लेट भी स्टिच कर ली इसी तरह से एक और तीसरी प्लेट भी बना लेते हैं अगर आपके पास में ये वाला बैग नहीं है कपड़ा नहीं है तो आप किसी रुमाल से बनाईएगा ज्यादा बहतरीन रहेगा और रुमाल जब वो गंदी हो जाए मास्क तो आप उसे धोकर भी यूज़ कर सकते हैं बार बार और दूसरी साइट से हम इसे लॉक करके कार देंगे अब देखिए ये प्लेट बन गई है अब इन ही प्लेट को अरेंज करते हुए दूसरी साइट पर बना लीजिए एक साइट जब आप कर लेंगे स्टिश तो हो जाएगी आपको बहुत आसानी दूसरी साइट के प्लेट से बनाने में तो मैं तब तक दूसरी साइट से करती हुँ देखिए इस साइट की प्लेट भी रेडी है पीछे से लॉक कर देते हैं इस समय घर पर कोई काम भी नहीं होगा घर पर ही सब लोग ज्यादा तर रह रहे हैं ऑफिस की छुटियां हैं तो आप लोग बनाईए इसे अगर आपके पास मसीन नहीं है तो मेरी तरह इस तरह सुई धागे से बनाईए और अपने परिवार वालों को भी दीजिए और दाबर करने के लिए और अब यह जो बाहर की साइट से दिख रहा है ऐसे उल्टा हम इसे थोड़ा पलड देंगे अंदर की तरफ आप इसमें प्रेस कर देंगे तो एकदम जिपक जाएगी है अब हम ऐसे करते हुए ताकि यह बाहर से एकदम बढ़िया नीट अंड क्लीन दिखे इससे दोहरी लाइनिंग भी आप दे सकते हैं यह सिंगल लाइन के साथ भी इससे एकदम बारीकी से सिल लेंगे इस तरह से यही प्रोसेस दोनों साइट से हम करेंगे यह देखे दोनों साइट से स्टेज कर लिया है कितना सफाई दिख रही है ना आपको इधर से दिखे ऐसा दिख रहा है इधर से ऐसा है अब मैंने यहां पर इसी कपड़े के आप चाहे तो इस तरह की रिबन भी लगा सकते हैं लेकिन अभी यह आप बोलेंगे घर पे नहीं है लॉक करना है कि इसे है कि मैंने इसमें थोड़ा सा आइरन कर दिया है यानि कि प्रेस कर दिया है हलका सब बहुत हलके गरम आइरन से तो यह एकदम इसकी प्लेट्स जो है वो चिपक गई हैं और मोटा मोटे कपड़े का या फिर इसी को दोहरी लेयर में आप अपनी पसंद के हिसाब से बना सकते हैं जैसा भी आप मास्क यूज करना चाहें इसको मैंने इधर लॉक कर दिया यह देखी और अब दूसरे वाले को भी इसी तरह से हम लॉक कर लेंगे इस जगे इस कॉर्णर पर अगर ज़्यादा चोड़ा बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा कॉर्णर पर ना लगाएं थोड़ा सा अंदर की साइड ही लगाएं यह लीजिए हमारा मास्क रेडी हो गया है पांच मिनिट में और आप चाहे तो आपके घर में मसीन हो तो इस साइड से भी आप इसको ऐसे अंदर की साइड पर फोल्ड गर के सिलाई एक कर सकते हैं लेकिन अगर आप जल्दी बाजी में हैं और अगर आप यहां भी नहीं सिलना चाते तो ग्लूगन से या फिर होट ग्लूगन होती है उससे यह सारी चीज़ें आप चिपकावी सकते हैं तो मैंने आपको तरीका बता दिया है आप किसी रुमाल या कप्टे से बनाए उसको धो दो कर बार बार इस्तेमाल करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और खुद भी पहने अपने आजपरोस में गरीबों में भी इसको बाटें जो लोग अवेर नहीं उनको अवेर करव झाल